नमस्कार मैं हूँ सुख्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है लोग अकसर सुबह जल्दी अपने काम को पूरा करने के चक्रों में नाश्ता कई बार छोड़ देते हैं साथ ही कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो वेट लूस करने के चक्र में नाश्ते को स्किप करना सही समझते हैं मगर इसे शरी को सभी उचत तत्व ना मिलने से दिन भर कमजोरी और ठकान महसूस होती है ऐसे में सुबह का नाश्ता ना करना या ठीक से सभी जरूरी तत्वों से भरपूर चीजों का सेवन ना करने से शरीर तेजी से बीमारियों की चपेट में आने लगता है नाश्ते को स्किप करने की जगा आप पोहा बना कर खा सकते हैं जी हां सबजियों से तयार पोहे का सेवन करने से शरीर को सभी उचित तत्व सही मात्रा में मिलने के साथ ही बीमारियों से भी बचाव होती है तो आईए जानते हैं नाश्ते में पोहा खाने से मिलने वाले बहतरीन फायदे बात अगर एक कटोरी पोहे की करें तो इसमें कार्बोहाइडरेट की मात्रा 75 प्रतिशत वसा 23 प्रतिशत प्रोटीन 8 प्रतिशत साथी पर्याप्त मात्रा के कैल्शियूम आईरन पोटैशियूम विटामिन A, C और D पाय जाते हैं रोजाना नाश्ते में पोहा खाने से शरीर को सही मात्रा में सभी उचित तत्व मिलते हैं इसे शरीर में उर्जा का संचार होने से दिन भर एनरजेटिक फील होता है इसमें सभी जरूरी तत्व सही मात्रा में होने वाले शरीर को स्वस्तर रखने में मदद करते हैं साथी कैलरी कम होने से वजनक बढ़ने की भी परिशानी नहीं होती जिन लोगों में खून की कमी होती है उन्हें रोजाना नाश्ते में पोहा ही खाना चाहिए इसमें अधिक मात्रा में आईरन पाया जाता है ऐसे में शरीर को सही और भरपूर मात्रा में आईरन भी मिलता है साथी पोहे का सेवन करने से पेट भरा भी रहता है और खून से शुगर की मात्रा धीरे धीरे रिलीज होती है ऐसे में शुगर लेवल भी कंट्रोल में रहता है उमेद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें